और अब खबर जैसल मेर के डेला सर सरहत से है जहाए खेत में एक घर में आग लगने से 6 महा का मासूम बच्चा जिन्दा जल गया बच्चे के जलने से दर्दनाक स्थिती में मौत हो गई और वहीं जोपड़े में रखा आनाज, कपड़े, आबूशन और नकदी भी जलकर पूरी तरह से खाक हो गई दिनराम ने बताया कि वो अपने परिवार के साथ ही खेत पर काम करने के साथ परिवार साथ रहता है वे पती पतनी तीन बच्चों को जोपड़े में सुला कर खेत में काम करने में जुटा था और कुछी देर में जोपड़े को जलतावा देखकर वे दोनों भाग कर आए इस दुरान वे दो बच्चों को तो बचाने में कामियाब हो गए लेकिन आग फैलने से 6 मा के मासूम बच्चे को नहीं बचा सके क्योंकि आग बजाने के लिए पानी ही नहीं था आग की लपटे और दोनों के रोने की आवास सुनकर पडोसी दोड़ कर आए और आग बचाने का काफी प्यास किया लोगों की सूचना पर स्थानी पुलिस कर्मी मौके पर पहुंचे और नलकूप चला कर आग बजाई लेकिन तब तक मासूम जलकर पूरी तरह से उसकी मृत्य हो चुकी थी